Hello everyone, welcome to JNEET EDUCATION. मेरा नाम है Nitish Kumar और हम लोग आज जो हैं वो पढ़ने वाले हैं फिजिक्स का, जो आपको जेईई मेंस, जेईई एडवांस और क्लास 11th का जो फिजिक्स होगा वो मैं आपको पढ़ाऊँगा। उस फिजिक्स को स्टार्ट करने से पहले जो है हम लोगों को कुछ मैथमेटिक्स समझना पड़ेगा फिजिक्स को समझने के लिए, क्योंकि आप जो अर्लियर क्लास में जो आप पढ़ के आए होंगे तो वहाँ पर आप कुछ ऐसे मैथमेटिक्स नहीं पढ़े हैं जिसका यूज जो है हम यहाँ पर करेंगे। जैसे मान के चलिए डिफरेंशिएशन, इंटीग्रेशन, ये सब चीज़ आप जो हैं इनसे आप परिचित नहीं हैं, ये सब चीज़ आप वहाँ से क्लास टेंथ या नाइन्थ से आप पढ़ के नहीं आए हैं। तो उससे पहले जो है हमको ये सब चीज़ पढ़ना पड़ेगा, जो एक मैं एक पूरा जो है एक टॉपिक बोल सकते हैं या उसको एक, एक टॉपिक बोल सकते हैं कि MATHEMATICAL TOOL topic के नाम से मैं पूरा का पूरा इसमें आपको डिस्कस करूँगा। MATHEMATICAL TOOL में जो है हम लोग सब कुछ जो हमारे यूज का होगा फिजिक्स में वो सब कुछ हम देखेंगे। तो आइए हम लोग इसको सबसे पहले हेडिंग लगा लीजिए MATHEMATICAL TOOL। ये MATHEMATICAL TOOL जो है आपको, उम, सात आठ वीडियो, छोटे-छोटे वीडियो में आपको मैं दूँगा, जिसके तहत आपको क्या होगा कि पूरी के पूरी जो मैथमेटिक्स जो फिजिक्स में यूज होगी, जितना फिजिक्स का, जितने हम फिजिक्स समझ जाएँगे उतना चीज मैं आपको पूरी की पूरी बता दूँगा। ठीक है, तो चलिए ये हमारा टॉपिक हुआ MATHEMATICAL TOOL। MATHEMATICAL TOOL, MATHEMATICAL TOOL जो है इसको हम, अ, टूल क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि मान के चलिए आप ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे एक कुल्हाड़ी है, अ, के बिना, एक कुल्हाड़ी के बिना जो है एक बढ़ई हो या उसका जो, उसका जो औजार होता है, जो उसको आरी वारी, आरी बोलते हैं ना, आरी जो होता है, उसके बिना यदि कुछ करना चाहे वो तो वो नहीं कर पाएगा। उसी तरह से आप इस मैथमेटिक्स को समझे बिना आप फिजिक्स को नहीं पढ़ सकते हैं। आप फिजिक्स को आपको समझने के लिए इन सब औजार की आपको जरूरत पड़ेगी, इसलिए मैंने इसको क्या बोला, MATHEMATICAL TOOL। तो हम लोग MATHEMATICAL TOOL के नाम से एक पूरा का पूरा, उम, सीरीज देखेंगे, फिर उसके बाद जो है वो फिजिक्स पे हम लोग जाएँगे। फिजिक्स से हम लोग काइनेमेटिक्स से स्टार्ट करेंगे, अच्छे तरीके से स्टार्ट करेंगे। उससे पहले हम लोग इस पर अच्छे से ध्यान देते हैं, इसको एक-एक चीजों को समझते हैं। मैथमेटिक्स को जो है ये भी कहा जाता है कि मैथमेटिक्स जो है लैंग्वेज है फिजिक्स का। Mathematics is a language of physics.
Mathematics is a, a language of physics. Mathematics को जो है हम लोग फिजिक्स का लैंग्वेज भी बोलते हैं, क्योंकि मैथमेटिक्स के बिना फिजिक्स को समझना आसान नहीं है, उसकी भाषा हम मैथमेटिक्स को बोल सकते हैं। ठीक है, तो उससे पहले हम लोग देखते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या पढ़ेंगे। फिजिक्स में आपको बार-बार जो है दो चीजों की ज्यादा से ज्यादा यूज होगा। उसको जैसे हम लोग बोलते हैं कि क्वांटिटी, जैसे कोई क्वांटिटी आपको दिया रहेगा, कोई क्वांटिटी क्वांटिटी है, इस फिजिक्स में आपको जो है इस क्वांटिटी से आपको बार-बार मुलाकात होगी। ये क्वांटिटी दो टाइप का क्वांटिटी मैं आपको डिफाइन कर रहा हूं। एक को बोलेंगे वेरिएबल और दूसरे को बोलेंगे कांस्टेंट। फिजिक्स में ये दो तरह का क्वांटिटी आपको देखने को मिलेगा। सिर्फ ये वेरिएबल और कांस्टेंट क्या है, ये वेरिएबल जो है मतलब वेरिएबल का कहने का मतलब जो वेरी होता है, जो टाइम के साथ या किसी भी सर्कमस्टांसेस में ये क्या होता है, वेरी होता है। कांस्टेंट क्या होता है, हमेशा कांस्टेंट रहता है। जैसे मान के चलिए कि जी जी जो है हम लोग जो अर्थ के सरफेस पे लेते हैं वो कांस्टेंट होता है, वो किसी भी चीज में वेरी नहीं करता है। तो इसलिए करके तो गैस कांस्टेंट भी क्या है, ये एक तरह का कांस्टेंट है जो वेरी नहीं होता है। और वेरिएबल क्या है, जो जो मतलब टाइम के साथ या किसी भी चीज के साथ में वेरी होता है। जैसे मान के चलिए वेरिएबल का एग्जांपल मैं दूं तो speed of car, speed of speed of car क्या होता है, एक वेरिएबल में आएगा, क्योंकि कार की स्पीड जो है वो हमेशा चेंज होता रहता है, ठीक है ना। तो उसको हम लोग बोलेंगे वेरिएबल। कांस्टेंट में क्या हो गया हमारा, जैसे gas constant, gas gas constant. तो आप लोग ये चीज समझ गए होंगे कि क्वांटिटी जो है वो दो तरह की क्वांटिटी फिजिक्स में हमको देखने को मिलेगा, कौन कौन सा, वेरिएबल और कांस्टेंट। वेरिएबल का क्या मतलब हुआ कि ऐसी क्वांटिटी जो चेंज होता रहेगा, जो हमेशा चेंज होता रहेगा, उसको हम लोग बोलेंगे वेरिएबल। और कांस्टेंट क्या होगा कि जो कुछ क्वांटिटी ऐसे होते हैं जो कांस्टेंट होते हैं, वो समय के साथ या किसी भी पैरामीटर में वो चेंज नहीं होते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं कांस्टेंट क्वांटिटी। तो कांस्टेंट क्वांटिटी में हम लोग देखें इसका एग्जांपल, जैसे गैस, गैस कांस्टेंट। तो गैस कांस्टेंट। अब ये वेरिएबल जो है, ये वेरिएबल, इसको पहले हम लोग थोड़ा सा लिख लेते हैं इसके बारे में। Variable, variable, the quantity, the quantity, the quantity changes with parameters. कोई सा भी पैरामीटर हमारा हो सकता है, उसको क्या बोलते हैं हम लोग? वेरिएबल बोलते हैं। और कांस्टेंट के बारे में, कांस्टेंट, कांस्टेंट the quantity which remains, the, the quantity which remains unchanged, which remains, which remains unchanged, इसको क्या बोलते हैं? कांस्टेंट। अब जो है हम लोग इसमें आते हैं कि ये वेरिएबल पे, ये वेरिएबल जो क्या होता है, वेरिएबल, वेरिएबल भी दो टाइप के होते हैं, वेरिएबल भी दो टाइप के होते हैं। कौन-कौन से वेरिएबल होते हैं? ये वेरिएबल भी हमारे पास दो टाइप का होता है। कौन-कौन सा? एक वेरिएबल होता है डिपेंडेंट, डिपेंडेंट और एक होता है इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट। अच्छा, ये डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल क्या होता है? अच्छा, डिपेंडेंट में क्या हुआ, जैसे मान के चलिए, अ, कोई चीज, अ, टाइम के साथ ज-, चेंज होता रहता है, जैसे मान के चलिए एक्सेलरेशन हो गया, वेलोसिटी हो गया, ये सब क्या होगा, चा-, टाइम के साथ चेंज होता रहेगा। और मान के चलिए कि हमने बैंक से लोन लिया है या हमने बैंक में पैसे जमा किया है, तो वो क्या होगा, टाइम के साथ चेंज होता रहेगा। वो तो वेरी कर रहा है, वेरिएबल में आएगा, वो वेरी कर रहा है, लेकिन वो टाइम के साथ बढ़ता रहेगा पैसा, है ना। तो उसको हम लोग बोलेंगे डिपेंडेंट वेरिएबल। लेकिन मान के चलिए इंडिपेंडेंट में क्या होगा, टाइम, है ना, टाइम जो है ये कभी किसी दूसरे पे ये चेंज, ये भी बढ़ता है, ये भी बढ़ेगा, लेकिन कभी दूसरे पे डिपेंड नहीं करेगा। ये ये इंडिपेंडेंट क्वांटिटी हो गई है कि मतलब वो दूसरे पर डिपेंड नहीं कर रहा, आप कितना भी कुछ कर ले टाइम अपने हिसाब से चलता रहेगा, कुछ भी ऐसा करके हम टाइम को पीछे नहीं कर सकते हैं, है ना। टाइम पीछे हो जाता तो हम लोग पीछे मुड़ करके देख लेते थोड़ा अपना पीछे कि हमने क्या किया है। तो इसलिए टाइम का इतना इंपॉर्टेंस है क्योंकि इंडिपेंडेंट है, किसी पर डिपेंडेंट नहीं है, ये अपने आप बढ़ता जाता है। इसलिए टाइम का हमारे जो हमारे जो लाइफ में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। तो इसलिए हम लोग टाइम को नहीं गवाएंगे, टाइम को जो है मैक्सिमम यूटिलाइज करेंगे जितना टाइम हमको मिला हुआ है। तो इंडिपेंडेंट में एग्जाम्पल हम जिसे दे सकते हैं कि टाइम, टाइम, और डिपेंडेंट में एग्जाम्पल क्या दे सकते हैं, मनी इन अ बैंक लिख सकते हैं, money in a bank, money in a bank. तो ये हो गया हमारा डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट। आइए हम लोग अब इस दो वेरिएबल को, डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट को, इस दो वेरिएबल इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट को रिलेट करने के लिए फंक्शन, फंक्शन हम लोग पढ़ेंगे। फंक्शन जब मैथ्स में मैं ही पढ़ाऊंगा फंक्शन आपको, जब मैथ्स में पढ़ेंगे तो उस तरह के देखेंगे कैसे डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट को रिलेट करता है। तो उसका डेफिनेशन हम लोग लिख लेते हैं कि अब क्या है कि जो ये डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट जो हमारा दो वेरिएबल है, जब दो से अधिक वेरिएबल को हम लोग रिलेट करते हैं, जब दो या दो से अधिक वेरिएबल को हम लोग रिलेट करते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं फंक्शन। ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फंक्शन। फंक्शन का डेफिनेशन थोड़ा सा लिख लेते हैं, फिर उसके बारे में थोड़ा देखते हैं। Function, function when two or more than two, two variables relates each other is known as known as function. ठीक है, इसको हम लोग फंक्शन बोलते हैं। जैसे हम लोग जो क्लास नाइन्थ में पढ़े थे पेंडुलम का टाइम पीरियड पढ़े थे, है ना। जो पेंडुलम का टाइम पीरियड होता था, टाइम पीरियड ऑफ पेंडुलम, ये क्या होता था, two pi root under L by G. ठीक है, टी बराबर two pi root under L by G, ये पेंडुलम का क्या होता था, टाइम पीरियड होता था।
तो इसमें क्या होता था कि टाइम पीरियड जो है वो डिपेंड कर रहा है किस पर, किस पर, एल पर भी और जी पर भी। जी की वैल्यू भी चेंज होती है हाइट के बढ़ने से। अर्थ पे हमारे जी का वैल्यू जो है वो 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है, लेकिन ये एल जो पेंडुलम का जो लेंथ है और इसको जो जी की जो वैल्यू है इस पर क्या हो रहा है, ये डिपेंड कर रहा है कौन सा, टाइम पीरियड। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, टाइम पीरियड, टाइम पीरियड, ठीक है। तो इसमें ये जो है एल और जी जो है, एल और जी, एल और जी का फंक्शन है क्या अपना, टाइम पीरियड। तो हम इस तरह से इसको लिख सकते हैं कि टी बराबर function of T equals to function of L comma G, T is a function of L comma G. तो ये फंक्शन हो गया। जब दो से अधिक जो मेरा फंक्शन था, ये, ये वाला क्या हो गया, डिपेंडेंट वेरिएबल, और एल कॉमा जी क्या हो गया, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, है ना। ये एल और जी ये क्या हो गया, एल और जी क्या हो गया, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, और टी क्या हो गया, डिपेंडेंट वेरिएबल। क्यों? क्योंकि एल और जी पर हमारा ये टी जो है वो क्या कर रहा है, वेरी कर रहा है। हम भी क्या हैं, अपने पापा पे डिपेंडेंट हैं। हम लोग पापा पे हमारा मनी आना यदि बंद हो जाएगा तो हम लोग क्या कर सकते हैं, हमारा सब कुछ रुक जाएगा। मतलब हम पापा पे डिपेंडेंट हैं, पापा किसी पे डिपेंडेंट नहीं है। वो पैसा कमाते हैं खुद से और अपना जो है हम लोगों को पैसा भेजते हैं, फिर हम लोग अपना काम करते हैं। तो ये तो हो गया हमारा फिजिक्स के टर्म में। मैथमेटिक्स के टर्म में हम देखें, मैथमेटिक्स के टर्म में, तो मैथमेटिक्स में हम लोग इस तरह से लिखते हैं y equals to F x, है ना। ये, ये सिंबल है, ये सिंबल है फंक्शन को दिखाने का। इसको ये जो सिंबल है फंक्शन का, फंक्शन सिंबल, इसको हम इस तरह से बोलते हैं y is a function of x। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, y is a, ये f जो है, f ये सिंबल है फंक्शन का, इसको हम लोग y equals to F x बोलते हैं। इसको बोलते क्या है, इसको लिख लीजिएगा y is a function of, y is a function of x, y is a function of x। इसमें x जो है हमारा x, इसमें x क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल। X क्या है इसमें हमारा, इंडिपेंडेंट वेरिएबल। इसको हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे X is a independent variable, x is a independent variable, independent variable, x is a independent variable and y is independent variable, y is dependent variable, dependent, ठीक है ना। जो फंक्शन से कैसे रिलेट करते हैं हम लोग डिपेंडेंट वेरिएबल को और इंडिपेंडेंट वेरिएबल को, वो चीज आपने देख लिया। ये मैथमेटिक्स के टर्म में इसको हम लोग y बराबर एफ एक्स लिखते हैं, जहां पर f का मतलब होता है जो डिनोट करता है फंक्शन का सिंबल होता है, और y बराबर एफ एक्स, y बराबर एफ एक्स, x इसमें क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, और y क्या है, डिपेंडेंट वेरिएबल है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, y is a function of x, y is a function of x। ठीक है, इतना समझ में आ गया होगा आप लोगों को। क्या था ये, y equals to fx, y is a function of x। इसका क्या मतलब हुआ कि y, y इसका क्या मतलब हुआ, y depends on, y depends on x, है ना। इसका मतलब क्या हुआ कि y, जो इसका मीनिंग हुआ वो क्या हुआ कि y depends on x, y जो है वो x पे डिपेंड करता है। अच्छा, कुछ एग्जांपल्स हम लोग देख सकते हैं। जैसे मान के चलिए हमारे पास ये fx दिया हुआ रहेगा three x square plus two x, है ना। तो इसमें हम f ऑफ जीरो की वैल्यू पुट करना है, f ऑफ जीरो की वैल्यू जो है वो निकालने के लिए मान के चलिए बोल रहा है। तो f ऑफ जीरो की वैल्यू जो है कैसे पुट करेंगे, जहां जहां पर x है वहां वहां पे हम जीरो रख देंगे, है ना। तो ये थ्री इंटू जीरो का square plus two into zero, ये क्या हो गया, zero. F of, f of zero की वैल्यू कितने हो गई, जीरो। उसी तरह से मान के चलिए आपको कहेगा कि एफ ऑफ वन की वैल्यू निकालिए, तो जहां जहां पर वन है, मतलब x के जगह पर मैंने वन रखा, तो जहां जहां पे वन, जहां जहां पे x है वहां वहां पे क्या रख देंगे, वन रख देंगे। मीन्स थ्री इंटू वन का square plus two into one, ये कितना हो गया, फाइव हो गया।
है ना। अब आपसे ये बोल दे कि फाइंड कीजिए क्या f of f of one, ये बोल दे आपसे फाइंड करने को कि ये कितना होगा। तो कैसे हम इस फंक्शन में इस वैल्यू को पुट करेंगे। अच्छा, हमको पता है कि एफ ऑफ वन कितना है, फाइव है, है ना। एफ ऑफ वन क्या है, फाइव है। तो एफ ऑफ वन के जगह पे हम क्या रख देंगे, फाइव रख देंगे। एफ ऑफ वन के जगह पे क्या रख दिया हमने, फाइव रख दिया। अब इस फाइव की वैल्यू इस फंक्शन में रखना पड़ेगा। एक्स की जगह पर क्या आ गया, अब फाइव आ गया। तो अब इस एक्स के जगह पर क्या आएगा, फाइव आएगा। मीन्स थ्री इंटू फाइव का square plus two into five, that is ये कितना हो गया सेवेंटी फाइव, और ये कितना हो गया टेन, दैट इज एट्टी फाइव। ये हमारा आंसर हो गया f of f of one. ठीक है, इतना आप लोग समझ गए होंगे फंक्शन तक कैसे डिपेंडेंट वेरिएबल और इंडिपेंडेंट वेरिएबल जो है वो रिलेटेड है फंक्शन के थ्रू। इसको हम लोग बोलते हैं y equals to function of x, y equals to function of x। आइए हम लोग फंक्शन के बारे में देख लिए। हम जो फंक्शन हम लोग पढ़ते हैं मैथमेटिक्स में और फिजिक्स में, तो बहुत तरह के फंक्शन हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। तो उन सभी फंक्शंस को हम लोग देखते हैं। हम लोग जो है फंक्शन ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन पढ़ते हैं, लॉगरिथमिक फंक्शन पढ़ते हैं, एक्सपोनेंशियल फंक्शन पढ़ते हैं, ट्रांस ये इनवर्स फंक्शन पढ़ते हैं। तो इस तरह के फंक्शन होते हैं जो सब आपको फिजिक्स में यूज होगा। तो आइए जो जो फंक्शन है उसके बारे में थोड़ी थोड़ी जानकारियां हम लोग ले लेते हैं। फंक्शन, फंक्शन जो है, फंक्शन ये आपको, अ, फर्स्ट फंक्शन ले लेते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, जो मैक्सिमम यूज होता है हर एक जगह, है ना, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। दूसरा लॉगरिथमिक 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 फंक्शन, और तीसरा क्या है एक्सपोनेंशियल फंक्शन, एक्सपोनेंशियल फंक्शन, और चौथा हम जो है वो इनवर्स फंक्शन के बारे में चर्चा करेंगे, इनवर्स फंक्शन। इन सब के बारे में थोड़ी-थोड़ी जानकारियां हम लोग ले लेंगे, थोड़ी-थोड़ी जानकारी लेते जाएंगे इसमें। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में क्या-क्या आता था, जैसे मान के चलिए हमारा y इक्वल्स टू एफ एक्स आएगा, ये क्या होता था, साइन एक्स, साइन एक्स। वहां पर क्या होता था, जब हम लोग साइन थीटा पढ़ते थे, साइन थीटा कॉस थीटा, तो वहां पर क्या होता था, थीटा होता था। वहीं पर थीटा के जगह पर क्या है, यहाँ पर एक्स है। ये फंक्शन किसका है, एक्स का। हमने यहाँ क्या लिखा, एक्स लिखा। और भी तरह के फंक्शन हो सकते हैं, जैसे y equals to f x equals to tan square x. इस तरह के फंक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, है ना। Trigonometric function, sine, tan, cos, ये सब किस किस फंक्शन के अंदर में आता है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के अंदर में आता है। लॉगरिथमिक फंक्शन क्या हो गया, जैसे हमारा y equals to f x, ये क्या हो गया, log x। जब इस तरह के फंक्शन हो जाए, log x हो गया। दूसरा फंक्शन इस तरह का जैसे आप हमारे पास रहेगा कोई भी फंक्शन, जैसे log x square, log x square, log x power minus one, इन सब सारे फंक्शन को हम लोग क्या बोलेंगे, लॉगरिथमिक फंक्शन। एक्सपोनेंशियल फंक्शन में क्या हो जाएगा, एफ एक्स, वाई बराबर एफ एक्स लिखेंगे, ई पे पावर माइनस एक्स, ई पे पावर माइनस एक्स, ई पे पावर एक्स, ठीक है, ई पे पावर एक्स स्क्वायर, कुछ भी जो ई के पावर में होगा वो क्या होगा, हमारा एक्सपोनेंशियल फंक्शन होगा। ये सब फंक्शन किस रेंज में आएंगे, एक्सपोनेंशियल फंक्शन के रेंज में आएंगे। लॉगरिथमिक में देख लिए, ट्रिग्नोमेट्रिक में देख लिए। इनवर्स फंक्शन में क्या होता है कि जैसे मान के चलिए ये आपका दिया रहे y equals to f x tan inverse x, है ना, tan inverse x। जब इनवर्स की बात करेंगे तो हमको मतलब इस पर माइनस साइन, जो माइनस जो होता है, जो इनवर्स फंक्शन की बात करते हैं तो इस टाइप में होता है, tan inverse x हो गया, sec inverse x हो गया, है ना। तो इस तरह की जो जो इनवर्स की जो वैल्यू होगी, इनवर्स टाइप का जो फंक्शन होगा उसको हम लोग बोलेंगे इनवर्स फंक्शन, ठीक है। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन देख लिए, लॉगरिथमिक फंक्शन के बारे में थोड़ी देख लिए। धीरे धीरे हम लोग जो है एक वन बाय वन सबको पढ़ेंगे, धीरे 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 जो है वो आपको दिमाग में आता जाएगा चीजें। तो पहले पहले तो मैं आपको ब्रीफ आइडिया दे दिए थोड़ा सा कि ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन किस टाइप का दिखेगा, लॉगरिथमिक किस टाइप का दिखेगा, एक्सपोनेंशियल किस टाइप का दिखेगा और इनवर्स फंक्शन किस टाइप का दिखेगा। तो ये हमारा हो गया फंक्शन जिसमें डिपेंडेंट वेरिएबल और इंडिपेंडेंट वेरिएबल रिलेटेड होते हैं। देख रहे हैं ना यहाँ पे y बराबर एफ एक्स, x जो है इंडिपेंडेंट वेरिएबल है और y जो है वो डिपेंडेंट वेरिएबल है, y x पे डिपेंड कर रहा है। इसलिए जो फंक्शन होता है वो दो इंडिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल को रिलेट करने के लिए फंक्शन आया है, ठीक है। यहां तक आप लोगों को जो है वो अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। अब मैं वन बाय वन जो है इन चीजों को डिस्कस करने जा रहा हूं, जो हमारा ट्रिग्नोमेट्रिक है, जो लॉगरिथमिक है, जो एक्सपोनेंशियल है। आइए, ट्रिग्नोमेट्रिक, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। तो इसके बारे में हमको ट्रिग्नोमेट्री के बारे में थोड़ा सा देखना पड़ेगा, जो हमको यूज रहेगा ट्रिग्नोमेट्री का। ट्रिग्नोमेट्री को शुरू करने से पहले हमको थोड़ा सा एंगल के बारे में जानना पड़ेगा, है ना। जैसे वहां पर जो थीटा होता है उसके बारे में हमको थोड़ी सी जानकारी लेनी पड़ेगी। थीटा क्या होता है, मान के चलिए कोई सर्कल है, है ना, कोई सर्कल है। मैंने क्या किया, यहां पर थीटा एंगल पर, थीटा एंगल पर एक आर्क कट कर लिया इस सर्कल में, थीटा एंगल पर एक आर्क कट कर लिया। इसको हम लोग बोलते हैं, जो आर्क, जो आर्क हमने कट किया है इसको हम लोग बोलते हैं आर्क लेंथ। आर्क लेंथ इसको डिनोट करते हैं एस से, और ये क्या है, सर्कल का रेडियस है, ये सर्कल का रेडियस है। तो एंगल जो होता है, एंगल, इसको आप लोग लिखते जाइएगा, है ना, अच्छे से, मतलब इस पर भी आपको क्वेश्चंस पूछ लेंगे वो लोग, आसान आसान सा क्वेश्चंस नीट में आता है, आसान आसान से क्वेश्चंस आपको बोर्ड में पूछ लेंगे वो लोग ऑब्जेक्टिव में, इसलिए ध्यान रखना बहुत जरूरी है। एंगल थीटा ये होता है arc length, arc length, arc length upon radius, arc length upon radius, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एस अपॉन आर। ये जो मतलब थीटा बराबर हो गया, ये हो गया S upon R, theta equals to क्या हो गया, एस अपॉन आर। जो हमारा एंगल है, एंगल बराबर क्या हो गया, जो आर्क लेंथ होता है और जो हम रेडियस से डिवाइड कर देंगे तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, थीटा बोलते हैं, मतलब उसको एंगल बोलते हैं। अब इस एंगल का यूनिट होता है, इस एंगल के उसे ढेर सारे यूनिट होते हैं। कुछ यूनिट का नाम मैं लिख रहा हूं। यूनिट जो होता है इसका क्या होता है, डिग्री, डिग्री, वो उसके बाद होता है रेडियन, रेडियन, तीसरा मैं होते ग्रेड, है ना, ये भी एक टाइप का यूनिट होता है इस एंगल का। वैसे तो मान के चलिए यूनिटलेस है, यूनिटलेस है, ये भी लेंथ है सेंटीमीटर और ये भी लेंथ है, यूनिटलेस है, लेकिन फिर भी इसका यूनिट होता है, फिर भी इसका यूनिट होता है। उस, उसको मैंने बता दिया आपको कौन कौन सा यूनिट होता है, डिग्री, रेडियन एंड ग्रेड में। जैसे जैसे कोई पॉइंट है, है ना, कोई पॉइंट है, उसके चारों तरफ, इस पॉइंट के मैं चारों तरफ यदि सारे एंगल को ऐड करूँ, इस पॉइंट के चारों तरफ यदि चारों सब तरफ, सारे तरफ यदि मैं एंगल को ऐड करूँ, छोटे-छोटे एंगल को पूरा का पूरा, मतलब एक पॉइंट के अराउंड यदि जितनी कितने एंगल होते हैं, थ्री सिक्सटी डिग्री, मतलब इसके यदि सारे एंगल को मैं ऐड करूँ तो ये एंगल इस पॉइंट के अलोंग कितना एंगल होगा, 360 डिग्री, 360 डिग्री, है ना। एक सर्कल में 360 डिग्री का क्या होता है, एंगल होता है, पूरा का पूरा यदि इस एंगल को यदि हम सम कर देंगे तो थ्री सिक्सटी डिग्री के बराबर आता है 360 डिग्री। और इसको यदि ये डिग्री है ये इक्वल्स टू होता है 2 पाई रेडियन का, ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि आपको यूज आएगा अभी ये, है ना, क्वेश्चन में अभी यूज आएगा। 360 डिग्री किसके बराबर होता है, 2 पाई रेडियन के बराबर। यदि मैं यहाँ से 1 डिग्री की बात करूँ तो ये क्या आएगा, 2 pi upon 360 degree, that is pi upon 180, pi upon 180, ये 1 डिग्री की वैल्यू हो जाएगी। 1 डिग्री बराबर 2 pi upon 360, that is pi upon 180। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जैसे ही आपको कभी दे दे थर्टी डिग्री का वैल्यू कितना होगा रेडियन में, तो 1 डिग्री का आपको पता है पाई अपॉन 180 है, तो 30 डिग्री का हम लोग निकाल सकते हैं वहाँ से। इसलिए हम लोग एक हेडिंग डाल लेते हैं, conversion of, conversion of degree to, conversion of degree to radian. ठीक है, 360 डिग्री हमने क्या बात किया था, 360 डिग्री जो होता है वो 2 पाई रेडियन के बराबर भी होता है, 2 पाई रेडियन के बराबर भी होता है। जैसे मैं 1 डिग्री की बात करूँ तो ये कितना आ जाएगा, 2 पाई अपॉन 360 डिग्री। उसी तरह से यदि डी डिग्री मेरे पास होगा, डी डिग्री को हमको चेंज करना पड़ेगा, ये क्या होगा, डी डिग्री की बात करें तो ये कितना हो जाएगा, 2 pi upon 360 degree into D, 180 degree. Means ये क्या हो गया, pi by 180 degree into जितना भी डिग्री में रहेगा।
है ना। जब भी डिग्री को हम लोग रेडियन में चेंज करेंगे तो इस तरह से हम लोग करेंगे कि pi upon 180 degree, 180 into degree. अब यदि रेडियन को डिग्री में हमको चेंज करना होगा तो कैसे करेंगे? Conversion of, conversion of radian R into degree, है ना। अपने को पता है कि two pi, two pi equals to होता है 360 डिग्री। तो 1 radian, 2 pi radian equals to 2 pi आप लोग समझ जाइएगा रेडियन है, तो 1 रेडियन कितना हो जाएगा, 1 रेडियन कितना हो जाएगा ये 360 डिग्री अपॉन 2 पाई, मीन्स ये क्या हो गया 180 अपॉन पाई। उसी तरह से मान कर चलिए हमारे पास आर रेडियन होगा तो वो डिग्री में कितना होगा 180 upon pi into R radian, ठीक है ना, ये डिग्री में रहेगा। तो आर बराबर 180 अपॉन पाई इंटू रेडियन। यहां पर आप एक चीज देखिए कि जब भी आपको डिग्री में चेंज करना पड़ेगा, डिग्री टू रेडियन में, जब रेडियन में चेंज करना होता है तो यहाँ पर क्या है पाई, यहाँ पर क्या है पाई ऊपर में है, पाई, पाई जो है यहाँ पर ऊपर में है और 180 नीचे में है। लेकिन जब आपको, जब आपको रेडियन, रेडियन को रेडियन से आपको डिग्री में चेंज करना पड़ता था, शायद वो स्लाइड, स्लाइड मिस हो गया।
हाँ हाँ ये है, ठीक है ना। ये क्या था, conversion of radian into degree. तो जब, जब रेडियन को डिग्री में चेंज करते थे तो 180 डिग्री ऊपर होता था, 180 डिग्री ऊपर है और पाई नीचे है। जब डिग्री को रेडियन में चेंज करता, करना पड़ता था तो पाई ऊपर में और 180 डिग्री नीचे में। इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं कि जैसे ही रेडियन में, रेडियन को डिग्री में चेंज करना पड़ेगा तो पाई नीचे में होगा। जैसे मान के चलिए रेडियन में होगा तो पाई नीचे में होगा। क्यों? क्योंकि जैसे मान के चलिए रेडियन में कोई भी वैल्यू होगा तो आपको पाई में रहेगा, तो पाई पाई कैंसिल हो जाता है। ठीक है, आइए इस पर कुछ एग्जाम्पल करते हैं हम लोग। Example change change two pi by three into radian, sorry radian में पहले से है ये, two pi by three into degree. तो टू पाई बाय थ्री को अपन डिग्री में कैसे चेंज करेंगे? अपना क्या होता था, टू पाई, टू पाई बराबर कितना होता था, थ्री सिक्सटी डिग्री। इसलिए ये वन, वन रेडियन बराबर कितना हो जाएगा, three sixty degree upon two pi. ठीक है, और ये कितना कह रहा है, two pi by three, two pi by three. तो कैसे आएगा ये, one eighty upon pi into two pi by three, pi pi cancel हो गया और थ्री सिक्सटी ये कितना आ गया, वन ट्वेंटी डिग्री आ गया। कि जब भी हमको डिग्री में जब डिग्री में हमसे पूछेगा, डिग्री में हमको कहेगा कितना होगा, तो 180 डिग्री अपॉन पाई से, 180 डिग्री अपॉन पाई से मल्टीप्लाई करेंगे रेडियन में, तो ये कितना आ गया, 120 डिग्री आंसर हो गया। इसी तरह से मान के चलिए दूसरा एग्जाम्पल यदि देखें, एग्जाम्पल क्या ले लेते हैं, five pi by six, five pi by six radian. इसको कैसे चेंज करेंगे, five pi by six radian को यहाँ पर क्या था, 180 डिग्री अपॉन पाई, 180 डिग्री अपॉन पाई से मल्टीप्लाई करेंगे, है ना। देख रहे हैं जैसे ही मतलब 180 डिग्री ऊपर में रहेगा, जब भी डिग्री हमको चेंज करना रहेगा तो 180 डिग्री ऊपर में रहेगा, पाई नीचे में रहेगा। पाई नी-, नीचे में रहने से क्या होगा, पाई पाई कैंसिल हो जाएगा और पूरा पूरा डिग्री में हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये पाई पाई कैंसिल हो जाएगा, 630 दैट इज कितना आ गया, 150 डिग्री हमारा आंसर हो गया। ठीक है, आइए अब रेडियन को हमको रेडियन पे एग्जांपल से रेडियन में था, अब हम डिग्री, डिग्री में देख लेते हैं। अब कहेगा कि चेंज 30 डिग्री इनटू रेडियन, तो रेडियन में अपना क्या करना है, रेडियन में क्या होगा, पाई ऊपर रहेगा और 180 नीचे रहेगा, है ना। थ्री ऐसे तो मान के चलिए 360 डिग्री अपन क्या होता है, 2 पाई, तो 1 डिग्री कितना हो जाएगा, 2 पाई अपॉन 360 डिग्री, तो ये कितना हो गया, पाई अपॉन 180, है ना। जब भी हमको रेडियन में रहेगा तो पाई ऊपर रहेगा और, आ, और डिग्री क्या रहेगा, 180 डिग्री नीचे रहेगा। तो 30 डिग्री को हमको चेंज करना होगा तो 30 डिग्री बराबर क्या हो जाएगा, pi into 180 degree into 30 degree. अब 30 30 ये कैंसिल हो गया तो ये कितना आ जाएगा, पाई बाय 6 रेडियन हो गया, है ना। इस तरह से हम लोग जो है वो डिग्री को रेडियन में चेंज कर सकते हैं और रेडियन को डिग्री में चेंज कर सकते हैं। एक एग्जांपल और देख लेते हैं इस पर। कह दे कोई कि भाई 45 डिग्री को रेडियन में चेंज करो, तो 45 डिग्री को रेडियन में कैसे चेंज करेंगे, सीधा क्या करेंगे हम लोग, वन एट पाई में क्या रहेगा, ऊपर में रहेगा, पाई 180 डिग्री इंटू 45 डिग्री, 45 फोर जा, है ना, ये कितना हो गया, pi upon pi by 4 radian हो गया, पाई बाय 4 रेडियन हो गया। ठीक है, इतना समझ में आया होगा, इतने सारे चीज जो है आपको समझ में आ गया होगा। आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग।
कुछ अपना साइन कन्वेंशन होता है एंगल को मेजर करने के लिए, उसको देख लेते हैं अपन। Sign sign convention of measuring, sign convert, sign convention of measuring angle. ये क्या होता है, जैसे मान लीजिए ये हमारा एक्स एक्सिस हो गया है ना, और ये वाई एक्सिस हो गया, और कोई एंगल हमको मेजर करना है, इस एंगल को, ये जब ये हमारा थीटा एंगल हो गया, ये थीटा एंगल हो गया, तो एक्स एक्सिस से ऊपर, एक्स एक्सिस से ऊपर यदि हम एंगल को लेते हैं तो ये हम लोग पॉजिटिव लेते हैं। मीन्स जब भी हम एंटी क्लॉकवाइज, यहाँ से क्या है, इस डायरेक्शन में घूम रहे थे, मतलब क्या एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन इसको बोलेंगे, और इस डायरेक्शन में क्या होता है क्लॉकवाइज डायरेक्शन, इस डायरेक्शन में क्या होता है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, है ना। तो एक्स एक्सिस से ऊपर जब भी लेंगे तो वो पॉजिटिव एंगल लेंगे। मीन्स एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हम लोग जो है वो एंगल को यदि लेंगे, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में यदि रहेगा तो एंगल उसको हम लोग पॉजिटिव लेंगे। और जब इस तरह से ये एक्स हो गया हमारा, और ऐसे यदि एक्स एक्सिस के नीचे से यदि हम नीचे मतलब इस डायरेक्शन में यदि हम एंगल को लेंगे, यहाँ पर क्या है ये डायरेक्शन है, और ये इस डायरेक्शन में यदि एंगल को हम लोग मेजर करेंगे तो उसको हम लोग निगेटिव लेते हैं। तो यहाँ पर लिख लेते हैं, ये हमारा कन्वेंशन है, angle, angle measured in, angle measured in anti clockwise direction, anti clockwise direction taken as positive, taken as, taken as positive. Angle measured in anti-clockwise direction taken as positive or taken as positive, and angle, angle measured in clockwise direction Clockwise direction taken as negative. जब एंगल को हम लोग एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मेजर करेंगे तो एक्स एक्सिस से एबव मेजर करते हैं इस डायरेक्शन में, तो हम लोग क्या लेते हैं, पॉजिटिव लेते हैं, पॉजिटिव एंगल इसको लेते हैं। और इस डायरेक्शन में यदि लेते हैं तो वो निगेटिव एंगल होता है। जैसे मान के चलिए इस डायरेक्शन में लेंगे तो थर्टी डिग्री होगा और इस डायरेक्शन में लेंगे तो माइनस थर्टी डिग्री होगा। यदि इसको हम दिखाएँगे यहाँ पे, यदि इस एंगल में तो ये माइनस थर्टी डिग्री होगा, लेकिन इस, इस डायरेक्शन में यहाँ से यदि घुमाएँगे यहाँ से तो पॉजिटिव होगा इस डायरेक्शन में, लेकिन यदि मान के चलिए यहाँ पे क्या है थर्टी डिग्री है तो इसको माइनस कर देंगे, थ्री सिक्सटी डिग्री से minus thirty degree, thirty degree, तीन सौ तीस डिग्री क्या हो जाएगा, पॉजिटिव में हो जाएगा, तीन सौ तीस डिग्री ये पॉजिटिव में हो जाएगा। और इधर यदि माइनस करेंगे, इधर से तुरंत आ गए माइनस थर्टी डिग्री इधर से आएगा। ठीक है, इतना जो है आप लोग समझ गए होंगे, इतना आप लोग समझ गए होंगे। तो ठीक है, हम लोग यहाँ तक देखे हैं, यहाँ तक एंगल देख लिए, फंक्शन के बारे में देख लिए, वेरिएबल क्या है उसके बारे में देख लिए, दो टाइप का इंडिपेंडेंट डिपेंडेंट वेरिएबल, और वेरिएबल का मतलब क्वांटिटी कितने टाइप का होते हैं उसके बारे में देख लिए, फंक्शन कैसे मतलब रिलेट कैसे करता है इंडिपेंडेंट डिपेंडेंट को उसको देख लिए। उसके बाद हम लोग जो है फंक्शन कितने टाइप के होते हैं उसको देख लिए। और फंक्शन के को ट्रिगोनोमेट्री ट्रिगोनोमेट्रिक को ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन था उससे समझने से समझने से पहले हम लोग क्या देख लिए, एंगल को भी हम लोग देख लिए कि एंगल क्या क्या होता है। अब हम लोग उसके एंगल के साथ खेलेंगे अभी ट्रिगोनोमेट्रिक जब फंक्शन होगा उसमें। तो ठीक है, उसके बाद मैं इसको जो नेक्स्ट वीडियो में करूँगा क्योंकि ऐसे वीडियो का लेंथ बड़ा हो जाएगा, है ना। तो इतना तक आप लोग इसको रिवाइज कीजिएगा, फिर नेक्स्ट क्लास में मैं इससे आगे जो भी हमारा फंक्शन है उसको मैं अच्छे से क्लियर करूँगा और अपन अच्छे से पढ़ेंगे इसको, पूरा मैथमेटिक्स पहले जान लेते हैं, पहले टूल को जान लेते हैं फिजिक्स पढ़ने पहले, फिर पढ़ेंगे हम लोग फिजिक्स एक्चुअल में, ठीक है ना। तो अभी यहीं पर हम लोग इसको एंड करता हूँ। चलिए ठीक है, बाय बाय, थैंक यू।